हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि कैसे अगर हम अपने कंप्यूटर डेस्कटॉप की इस बैकग्राउंड को चेंज करना चाहते हैं, जैसे ये हमें चेंज करना चाहते हैं तो चेंज नहीं हो पाता है, ये सिस्टम में हो रहा है, लेकिन जब ऐसी प्रॉब्लम आ जाए तब हम क्या करते हैं, मतलब कि हम चाहें कि यहाँ पे चेंज हो जाए कोई भी बैकग्राउंड, जैसे हमने अभी ये किया तो यहाँ पे बैकग्राउंड कलर ये हो गया, मतलब दूसरा चेंज हो गया। लेकिन जब ऐसा हो जाता है कि हम चेंज ही नहीं कर पाते हैं तो ये कब प्रॉब्लम आती है, कैसे आती है, आज हम ये डिस्कस करने वाले हैं। ठीक, तो इसमें देखिए क्या होता है कि जैसे अभी हम यहाँ से चेंज कर देते हैं नॉर्मली, ये चेंज हो जाता है पिक्चर की। अगर हम स्लाइड कलर कर, सॉलिड कलर करना चाहें तो सॉलिड कलर कर सकते हैं। ठीक, पूरे बैकग्राउंड का सॉलिड कलर हो जाता है ये। ठीक, अगर ये सॉलिड कलर नहीं करना है हम स्लाइड शो करवा सकते हैं, स्लाइड शो भी करता है। ठीक, जो भी स्लाइड्स हम देंगे वो शो करता जाएगा ये। ठीक, उसी तरह से स्लाइड्स चलती रहेंगी। ठीक, तो हमको ये स्लाइड शो वगैरह नहीं करवाना है, हमको पिक्चर ही रखना है। ठीक, और पिक्चर में हमको अपने हिसाब से फ़ोटो चेंज करते रहना है। तो इसमें दोस्तों चलिए देख लेते हैं हम कब ऐसा कर पाते हैं। तो इसमें क्या होता है, जब हमारा ये विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम चाहे कोई भी वर्जन हो, चाहे विंडोज़ सेवन हो, चाहे विंडोज़ एट हो, चाहे विंडोज़ टेन हो, ठीक, तो ये डीएक्टिवेट हो जाता है, इसकी कुछ फाइल मिस हो जाती हैं। तो हम इसमें क्या कर सकते हैं, जैसे कि हमने ये दिस पीसी में गए तो हमको जो अगर बैकग्राउंड चेंज करना है तो पिक्चर में जाके हम जिस बैकग्राउंड को रखना चाहें तो उस पर हम डबल क्लिक करते हैं तो वो ओपन हो जाता है। ठीक, और जब ऐसे ओपन हो जाता है तो यहाँ पे देखिए, ये यहाँ पे आप देखिए ध्यान से तीन बिंदी रखी हुई हैं, इसे कहते हैं सी मोर। तो इस पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे एक सेटेज ऑप्शन आता है, सेटेज पे set as background, set as lock screen या सेटेज फोटो स्टाइल। तो हमको सेटेज बैकग्राउंड पर क्लिक करना है और फिर इसके बाद ये सेट हो जाता है। ठीक, ये देखिए यहाँ पे सेटेज बैकग्राउंड हो गया। तो यदि हमारा ये यहाँ से ये वाला ऑप्शन, यानी जहाँ पे हम राइट क्लिक करते हैं और पर्सनलाइज भी जाते हैं, तो यहाँ पे जो ऑप्शंस होते हैं अगर मैं इन, हम लोग इनको नहीं चूज कर पाते हैं, नहीं चेंज हो रहा है यहाँ से, ठीक, तब हम ये ऑप्शन छोड़ के हम कोई भी फ़ोटो कहीं भी जहाँ भी रखे होते हैं हम अपने ड्राइव में जाते हैं और जिस फ़ोटो को चाहिए उस पर डबल क्लिक करके उसे ओपन कर लेते हैं और यहाँ पे सेटेज ऑप्शन आता है और ये बैकग्राउंड पर क्लिक करते हैं। ठीक, तो ये बैकग्राउंड पे हमारे सेट हो जाता है। ये देख सकते हैं आपकी वो फ़ोटो बैकग्राउंड में सेट हो चुका है हमारे। ठीक, तो हम इस तरह से भी सेट कर सकते हैं। तो हमको और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है कि हमको और कहीं से डीएक्टिवेट है तो एक्टिवेट। तो एक्टिवेट यदि आप भी विंडोज़ करना चाहते हैं, जैसे यहाँ पे ये सर्च वाला ऑप्शन है, यहाँ पे जैसे ही हमने कोई भी चीज़ें सर्च करी, ठीक, कोई भी सॉफ्टवेयर, तो वो सॉफ्टवेयर सर्च होके आ जाता है। और यदि ये भी काम नहीं कर रहा तो इसका मतलब आप समझिए कि आपका विंडोज़ डीएक्टिवेट हो गया है और उसको एक्टिवेट करना होगा, जिसका मैंने आपको वीडियो पहले ही बना के अपने इस YouTube channel Brij Tech में अपलोड कर चुके हैं। तो आपको इस डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा उस वीडियो का, जिससे आपका जो विंडोज़ है वो डीएक्टिवेट हो गया है, तो कैसे एक्टिवेट होगा ये चीज़ आप देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो, आपको पता चल गया हो कि हम बैकग्राउंड कलर, बैकग्राउंड का कैसे चेंज कर सकते हैं, ठीक, तो इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। और यदि आपने अभी तक हमारे YouTube channel Brij Tech को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको नए वीडियोज के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं हम आपको अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।